तो share market एक ऐसी जगह है जहां पे सभी लोग पैसा बनाना चाहते हैं और यहाँ पैसा बनता भी है, लेकिन सिर्फ उन्हीं लोगों का जो सही स्ट्रेटजी के साथ काम करते हैं। और वहीं कुछ लोग हैं जो फेक टिप्स पे काम करते हैं या सुनी सुनाई बातों पे विश्वास करते हैं और फिर अपना पैसा गंवा देते हैं और फिर वो बोलते हैं कि share market तो जुआ है, यहाँ तो पैसा कमाना बहुत मुश्किल है। और वहीं वॉरेन बफे सर हैं जो ये बोलते हैं कि it is impossible to lose money in the share market. तो मैं हूं prashant sharma और आज मेरी वीडियो टॉपिक यही है कि हमारी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए जिससे हम share market में इन्वेस्ट करके अपना रिस्क और रिवॉर्ड को अच्छे से मैनेज करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कोई भी इन्वेस्टमेंट को शुरू करने से पहले हमें अपने आप से यह सवाल पूछना चाहिए कि हम ये इन्वेस्टमेंट क्यों करना चाहते हैं या हमारा इस इन्वेस्टमेंट का क्या पर्पस है। तो मेनली जो share market में लोग इन्वेस्ट करते हैं उनके दो पर्पस होते हैं। एक तो होता है कि लाइफ के इंपॉर्टेंट गोल्स, यानी कि किसी बच्चे की एजुकेशन या मैरिज या अपने रिटायरमेंट के लिए कुछ पैसा इकट्ठा करना। और दूसरा होता है wealth मैक्सिमाइजेशन, कि अपने पैसे से ज्यादा से ज्यादा रिटर्न लेना और उस पैसे को आगे बढ़ाना। अब इसमें दिक्कत ये आती है कि कुछ लोग लाइफ के इंपॉर्टेंट गोल्स की जगह पहले wealth मैक्सिमाइजेशन में लग जाते हैं और डायरेक्ट म्यूचुअल फंड और शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देते हैं। और फिर क्या होता है कि जब उन्हें रिक्वायरमेंट पड़ती है इंपॉर्टेंट गोल्स के लिए तो वहां से उनको पैसा निकालना पड़ता है और फिर पता लगा कि वो ज्यादा रिस्क वाले अमाउंट में लगे हुए थे और फिर उनको पैसा प्रॉपरली नहीं मिल पाता है। तो इसलिए पहले हमें अपने लाइफ के इंपॉर्टेंट गोल्स के लिए प्लान करना है, फिर जो अमाउंट हमारे पास बचता है, जो भी सरप्लस हमारे पास रहेगा, उसको हम wealth मैक्सिमाइजेशन के लिए यूज करेंगे। तो इसलिए पहले बात करते हैं हम लाइफ के इंपॉर्टेंट गोल्स की, यानी कि किसी बच्चे की मैरिज, एजुकेशन या रिटायरमेंट के लिए जो हमने पैसा इकट्ठा करना है उसके लिए हमारी क्या प्लानिंग होनी चाहिए। तो पहली बात तो यह कि किसी भी गोल को पूरा करने से पहले हमें यह पता होना चाहिए कि जो भी गोल हमारा है उसको पूरा करने के हमारे पास कितना टाइम अवेलेबल है और हमें कितने पैसे की जरूरत पड़ेगी। फिर आप किसी भी ऑनलाइन एसआईपी कैलकुलेटर का यूज करके यह हिसाब लगा सकते हैं कि उस गोल को पूरा करने के लिए हमें मंथली कितना कंट्रीब्यूशन अपना देना पड़ेगा और फिर हम उसके बाद डिसाइड करेंगे कि उस पैसे को कहाँ इन्वेस्ट करना है, कि मतलब उसको बैंक में इन्वेस्ट करना है या share market में करना है या डेट फंड में करना है, ये उसके बाद हम फिर डिसाइड करेंगे आराम से। तो जो हमारे इंपॉर्टेंट गोल्स हैं लाइफ के, उनको टाइम होरिजन के हिसाब से मैं तीन कैटेगरी में डिवाइड करता हूं। पहला लेस देन फाइव इयर्स, यानी कि ऐसे जो भी काम है जो हमें पांच साल के अंदर अंदर करने हैं वो हो गए हमारे लेस देन फाइव इयर्स वाले। फिर आते हैं फाइव टू टेन इयर्स के बीच के गोल, और उसके बाद तीसरी कैटेगरी होती है दस साल या उससे ज्यादा के जो लंबे टाइम के गोल्स हैं।
तो सबसे पहले कैटेगरी की बात करते हैं पांच साल से पहले वाली की। तो पांच साल से पहले के जो भी गोल्स हैं उसके लिए जो भी हमने इन्वेस्टमेंट करनी है वो बैंक में करनी है या डेट फंड्स में करनी है। वो पैसा हमने किसी भी हालत में शेयर मार्केट्स में या डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट नहीं करना है, चाहे हमें कितना भी प्रॉमिसिंग लगे। क्यों? क्योंकि शॉर्ट टर्म के अंदर क्या होता है, मार्केट कभी भी ऊपर नीचे जा सकती है और पता लगा जब हमें पैसों की जरूरत पड़ी, क्योंकि हम इंपॉर्टेंट गोल्स की बात कर रहे हैं, और जब हमें पैसों की जरूरत पड़ी मान लीजिए तब मार्केट नीचे हुई तो हमें प्रॉपर पैसा नहीं मिल पाएगा और हम प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। इसलिए पांच साल से नीचे के जो भी गोल्स हैं उसके लिए हम अपना रूल बनाएंगे कि उस पैसे को हम बैंक में एफडी में रखेंगे या फिर हम उसको डेट फंड में रखेंगे। और अब बात आती है पांच से दस साल के बीच के गोल की, यानी कि अब इसमें क्या होता है कि हमें इसमें थोड़ा समय मिल जाता है कि हम mutual funds का यूज करके अपने लिए बेटर रिटर्न ले सकें, क्योंकि बैंक के अंदर तो फिक्स रिटर्न मिलती है, उसमें बहुत ज़्यादा रिटर्न्स के चांसेस नहीं होते, लेकिन अगर हम इस पैसे को म्यूचुअल फंड में डालेंगे तो हमें उसमें ज़्यादा रिटर्न मिल सकती है। बट इसके अंदर भी ऐसा नहीं है कि हमने सारा पैसा म्यूचुअल फंड में ही डाल देना है। इसके अंदर हम फिफ्टी फिफ्टी रेशियो का एक फंड बनाएंगे कि फिफ्टी परसेंट पैसा हमारा बैंक में ही जाएगा, बैंक में या डेट फंड से, जहां से हमें एक फिक्स रिटर्न मिलेगी, और फिफ्टी परसेंट पैसा हम म्यूचुअल फंड में डालेंगे जहां से हमें ग्रोथ मिलेगी। और म्यूचुअल फंड कौन से? निफ्टी, यानी कि निफ्टी इंडेक्स फंड। अब ये निफ्टी इंडेक्स फंड क्या होते हैं, इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, आप उसमें डिटेल में देख सकते हैं कि मैं निफ्टी में इन्वेस्ट करने के लिए क्यों कह रहा हूं। और दूसरी बात कि इंपॉर्टेंट गोल्स के लिए हमें एसआईपी ही करनी है इसमें, क्योंकि एसआईपी में जब इन्वेस्ट करते हैं तो हमारा रिस्क अच्छे से मैनेज होता है, कुछ पैसा ऊपर मार्केट में लगेगा, कुछ नीचे में लगेगा और हमें एक एवरेज रिटर्न मिलती रहेगी। तो इस तरह से हम कॉम्बो बना के कि बैंक से फिक्स रिटर्न और म्यूचुअल फंड से ग्रोथ लेकर के हम अपना जो गोल है उसको आराम से पूरा कर सकते हैं। और अब बात आती है दस साल या उससे ज्यादा लंबे समय के गोल्स की। अब इन गोल्स को पूरा करना तो बहुत ही आसान है, क्योंकि लंबे समय में हम कंपाउंडिंग की पावर का यूज करके बड़े ही आराम से इन गोल्स को यूज कर सकते हैं। और इन गोल्स के लिए हमें निफ्टी इंडेक्स फंड में ही इन्वेस्ट करना है और एसआईपी करनी है, यानी कि मंथली के मंथली पैसा इन्वेस्ट करना है। अब क्योंकि जब हम मंथली के मंथली पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो सबसे बड़ा फायदा उसका ये होता है कि हमें मार्केट को टाइम करने की जरूरत नहीं पड़ती कि कब मार्केट महंगी है कब मार्केट सस्ती है, और कभी मार्केट महंगी होती है कभी सस्ती होती है, तो हमारा दोनों ही फेसेस में पैसा लगता है और एक हमें एवरेज रिटर्न बड़े आराम से इसमें मिलती जाती है। और इस तरह से हम लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करके अपने लिए इसमें अच्छा एक wealth क्रिएट कर सकते हैं और रिस्क भी बढ़िया मैनेज हो जाता है। दूसरी बात इसमें यह है कि मान लीजिए कोई गोल हमारा दस साल का है तो हमें इतना जरूर ध्यान रखना है कि जब सात साल उसके पूरे हो जाए, हम इन्वेस्टमेंट करते करते सात साल हो गए हैं, उसके बाद हम उसको ट्रैक करना शुरू कर देंगे कि जितना पैसा हमें चाहिए था क्या वो गोल हमारा पूरे होने वाला है, और अगर हमें लगता है कि वो गोल पूरे होने वाला है तो हम उसको दस साल से पहले ही पैसे को निकाल लेंगे। सात साल या आठ साल में अगर हमें लगता है कि कोई मार्केट में बड़ा बूम आ गया है तो हम पैसा बाहर निकाल लेंगे, उस पैसे को अपने बैंक में शिफ्ट कर देंगे।
उसके बाद क्या होगा, जो पैसा हमें अगले और दो साल इन्वेस्ट करना था, तीन साल इन्वेस्ट करना था, उसको अपने बैंक में ही इन्वेस्ट करते रहेंगे, क्योंकि अब हमने अपना पैसा निकाल लिया, हम मार्केट से बाहर आ गए हैं। अब मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने जिस पैसा के लिए किया था, मान लीजिए बच्चे की शादी के लिए या किसी के लिए, वो पैसा हमारे पास आ गया, अब हम सेफ हैं। तो अभी तक अगर आपने ध्यान दिया हो तो मैंने अभी भी आपको डायरेक्ट शेयर्स में इन्वेस्ट करने के लिए नहीं कहा है। क्यों? क्योंकि जब हम डायरेक्ट शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं तो हमारा जो रिस्क होता है वो काफी बढ़ जाता है। इसलिए इंपॉर्टेंट गोल्स के लिए हमें अपना जो इन्वेस्टमेंट है वो थोड़ा सिक्योर करके ही चलना चाहिए। तो इस तरह से अगर हम अपने लिए प्लानिंग करते हैं तो लाइफ के इंपॉर्टेंट गोल्स हम अच्छे से आसानी से कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं wealth मैक्सिमाइजेशन की, यानी कि अपने पैसे को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाने की, यानी कि मैक्सिमम रिटर्न लेने के लिए। अब क्योंकि हमने अपने लाइफ के इंपॉर्टेंट गोल्स की प्लानिंग कर ली है, उनके लिए हमने एसआईपी स्टार्ट कर दी है, अब हम सारे ही ऑप्शन एक्सप्लोर कर सकते हैं। यानी कि हम अपना पैसा निफ्टी में भी लगा सकते हैं, हम अपना पैसा जूनियर निफ्टी जिसको हम बोलते हैं निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी उसमें भी लगा सकते हैं, हम अपना पैसा सेक्टर्स में भी लगा सकते हैं और इंडिविजुअल स्टॉक्स में भी लगा सकते हैं। ये आपको देखना है कि अपनी नॉलेज के हिसाब से, अपने रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से आप कितना रिस्क ले सकते हैं, उस हिसाब से आप इन्वेस्ट करें। लेकिन जो भी हमारी स्ट्रेटेजी रहेगी, मेन बात इसमें रहेगी कि अब हम यूज करेंगे वॉरेन बफे सर की स्ट्रेटेजी। वो क्या है? वो ये है कि buy when everybody is selling and sell when everybody is buying. यानी कि जो पैसा हमने wealth मैक्सिमाइजेशन के रखा है उस पैसे को हम लमसम में इन्वेस्ट करेंगे, यानी कि एक साथ इन्वेस्ट करेंगे। कब इन्वेस्ट करेंगे? जब मार्केट सस्ती होगी या मार्केट में रिसेशन होगा। और फिर जब मार्केट ऊपर जाएगी, जब मार्केट महँगी हो जाएगी, मार्केट में बूम आ जाएगा, तब हम उस पैसे को रिडीम कर लेंगे। क्योंकि share market में जो पैसा है वो बाइंग के टाइम पे कमाया जाता है, यानी कि अगर हम सस्ते शेयर खरीदेंगे तभी हम उसमें प्रॉफिट ले पाएंगे। अगर हमने पहले ही महंगे खरीद लिए तो प्रॉफिट के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे उसके अंदर। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, अब हम अपनी स्ट्रेटेजी ये बनाएंगे, जब भी मार्केट सस्ती होगी हम पैसा इन्वेस्ट करेंगे, जब मार्केट ऊपर जाएगी हम निकालते रहेंगे। तो इस तरह से एक सर्कल बन जाएगा और एसआईपी या नॉर्मल इन्वेस्टमेंट से कहीं ज्यादा हमें रिटर्न इसमें मिल जाएगी। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि मार्केट कब महंगी होती है और कब सस्ती होती है तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर हम अपने लिए स्ट्रेटेजी बनाते हैं तो अपने गोल्स को, अपनी रिक्वायरमेंट्स को आराम से पूरा कर सकते हैं और जो भी प्रॉफिट हम इस मार्केट से लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। तो आज के लिए मैं इतना ही रखता हूं। Thank you so much and keep learning and keep earning. Thank you.